दूस्तोन कई बार हम यह सोचते हैं कि हम इस कारिय को करने के लिए पूरी शिद्दत से कुशिश कर रहे हैं क्बश्ण अगर आप चाहते हैं कि इस कारिय पूरी तरह पूरा करना तो आपको ज़रूरत है सही बिधी की जी हाँ, क्योंकि एक सही विधी, एक सही उपाय ही किसी कारे को सार्थक करने में पूरा सहयोग दे सकता है कई बार हम किसी से प्यार करते हैं और उसे अपनाने के लिए हम कई टोटकों को अपनाते हैं कई बताये गए नियमों को अपनाते हैं लेकिन उस विधी में हमने सही मंत्र का प्रयोग नहीं किया जिसलिए शक्ती नहीं होती या वो मंत्र अभी मंत्रित नहीं होता या फिर वो विधी किसी अंजान इंसान की वनाई गई होती है जिसके कारण उस विधी का असर जीरो होता है आपकी परिशानी 100% वही की वही रह जाती है वो परिशानी कभी खत्म ही नहीं होती और खत्म होगी भी कैसे क्योंकि आपके पास जो विधी है वो गलत है जब तक विधी सही नहीं होगी परिशानी का हल नहीं होगा आज मैं आपको सही और सरल विधी बताने जा रही हूं जिससे अगर आप अपनाते हैं तो आपका कार्या पूरी तरह सही हो गा क्योंकि ये विधी सिद्धी की विधी है जो विधी में मंत्र की आवश्यक्त होगी वो ऐसे ही कोई मंत्र आपको नहीं बता देंगे हर मंत्र का अपना एक महत्व होता है अपनी एक शक्ती होती है एक और होता है और ये मंत्र की राशी के हिसाब सेग्रह के हिसाब से अलग-अलग होता है कोई भी मंटर कोई भी प्रेवक करे ऐसा नहीं होता तो आज जो मंटर मैं आपको बताऊंगी वो मंतर अभिमंतरित होगा और वो मंतर भी शक्टी शाली मंतर होगा इसके उत्चारण मात्र से ही आपका कारिय पूरा हो जाएगा और आपको कुछ और करने की किसी विधी को अपनाने की जरुरत नहीं होगी किसी तांतरी के पास जाने की कभी आवशक्ता पढ़ने वाली ही नहीं है और इसमी जो सामगरी चाहिए वो सामगरी आपको रसोई में आसानी से उपलब्ध होती है सामगरी के लिए भी आप बाहर जाने के लिए मुझे सामान लाकर दे दो ऐसी कोई आवश्यक्ता नहीं होगी आपको रसोई में जाना है और रसोई में रखे लॉंग के डबे में से आपको 27 लॉंगे निकालनी है बस सामगरी के नाम पर आपको चाहिए ये 27 लॉंग और आपको कुछ भी नहीं चाहिए तो आईए बिना समय बरबात करें मैं आपको बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है आपको सुबह के समय स्नान करके एक साब जगह पर बैठ जाना है और इस बात का ध्यान रखना है कि विधी करते वक्त कोई भी आपको ना देखे अगर कोई आपको देखता है तो वो टोक देता है जिससे ये कारिय जो है वो कारिय खत्म नहीं हो पता इसके शक्ति खत्मों हो जाती है इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि जब आप ये कारे करें तो कोई भी आपको ना देखे अब आपको वो 27 लोगों को खुद ही अभी मंत्रित करना है और वो किस तरह से करना है एक मंत्र आपको बताया जाएगा उस मंत्र को आपको बोलना है और आप किसी को भी अपने वर्ष में कर सकते हैं जिससे भी कोई कारे कराना चाते हैं चाहे प्रेमी हो या प्रेमी का या आपका बॉस हो या कोई भी जिससे आप अपने वर्ष में करना चाते हैं उसका नाम लेकर आपको ये काम करना है एक लॉंग को अपने उपर तीन बार उबारना है ऐसे ही आपको 27 लॉंग के साथ करना है और फिर जब यह आप कर लेंगे तो आपको कुछ नहीं करना आपको उस व्यत्ती का ध्यान करना है आप इस कारे को चलते फिरते भी कर सकते हैं जैसे ही आपके 27 लोंगे पूरी होने वाली होंगी, आप देखेंगे कि ये असर कितनी जल्दी करता है, कैसे ये आपका उस इंसान जो आप से रोट गया है, वो आपको आपके सामने लाकर खड़ा कर देगा, और वो खुद आपके कारे को पूरा करेगा, तो बिना समय बरबा गुरुजी आपको राशी के हिसाब से और गरह के हिसाब से मंत्र दे देंगे, और फिर जब उस मंत्र का प्रयोग आप इस विधी में करते हैं, तो देखेगा ये विधी कितनी सार्थक होती है, कितनी आसानी से आपका कारिय पूरा हो जाता है, तो दोस्तों बिना समय बात करें अपनी परिशानियों को ना बढ़ाएं और अपने जो कस्थ हैं उसे दोर करें इस आसान सी विधी को करके तो आप इस विधी को कैसे और अपने आपको खुश रखें और भी कोई समस्या है तो आप गुरू जी से बात करके अपनी हर समस्या का हल ले सकते हैं ऐसी को कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान गुरू जी के पास ना हो स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर गुरू जी को कॉल करें और अपनी सारी समस्या का हल लें जै माता दी